Hi guys, smart mind YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, आपने गूगल की यदि आप gmail account या फिर google account कह लीजिए, यदि आप गूगल की कोई सर्विस का यूज़ करते हैं तो आपने सेकंड स्टेप वेरिफिकेशन या फिर 2 step verification का तो नाम सुना ही होगा। अब देखिए, is video में हम उसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं। is video का हमारा वही motive है। पहले जान लेते हैं कि आखिर two step verification code verification है क्या। देखिए, जैसे कि आपको इसके नाम से ही पता चल रहा है, 2 step verification मतलब दो स्टेप में वेरिफिकेशन होगा। अब दो स्टेप में वेरिफिकेशन का मतलब क्या है उसको मैं पूरी तरह से एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए, सबसे पहले गूगल की बात कर रहे हैं, google account की। बाकी अगर हम बात करें 2 step verification तो ये बहुत जगह पर आता है, जैसे व्हाट्सएप पर भी आता है, ठीक है, बहुत से ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पर इसका यूज़ होता है, ठीक है। अभी हम बात कर रहे हैं कि google account या फिर gmail account में 2 step verification क्या है। अब मान लीजिए आपने फर्स्ट ऑफ ऑल एक ईमेल आईडी, एक google account create किया, ठीक है। अब क्रिएट करते समय आपने वहाँ पर मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी आपसे पूछी जाती है, लेकिन वो ऑप्शनल होती है। अगर आपने वहाँ पर मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दी है तो आप अपने अकाउंट पर, अ, 2 step verification को ऑन कर सकते हैं। और ऑन करने का तरीका क्या है वो मैं आज को is video में आपको बताने वाला हूँ, है ना। 2 step verification को हम कैसे अपने अकाउंट पर एक्टिव करते हैं वो तो मैं आपको is video में आज बता ही दूंगा। अब देख लेते हैं कि आखिर 2 step verification code क्या है, कैसे काम करता है। देखिए, मैंने बताया आपसे कि gmail account जब आप क्रिएट करते हैं तो मोबाइल नंबर और एक रिकवरी ईमेल आईडी आपसे पूछी जाती है। तो यदि आप उसको देते हैं और 2 step verification को ऑन कर देते हैं तो वो काम करना शुरू कर देता है। बट अगर आप 2 step verification को ऑन नहीं करते हैं तो कैसे काम करता है वो समझ लीजिए। फॉर एग्जांपल, आपने अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया, क्रिएट करने के बाद आपके पास एक gmail आईडी आ गई और दूसरा उसका पासवर्ड आपके पास में आ गया। अब किसी भी डिवाइस में यदि आपको उस अकाउंट को लॉगिन करना हो तो केवल और केवल आपको अपनी gmail आईडी डालनी होती है और साथ ही साथ जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया है उस पासवर्ड को आपको डालना होता है और डायरेक्टली आप लॉगिन हो जाते हैं किसी भी डिवाइस में, वो आपका मोबाइल हो, आपका लैपटॉप हो या किसी दूसरे का लैपटॉप या मोबाइल हो, ठीक है। बट ये हो गया केवल और केवल सिंगल स्टेप वेरिफिकेशन, क्योंकि वहाँ पे आपसे ईमेल आईडी पूछी और दूसरे नंबर पर पासवर्ड पूछा, दोनों चीज़ें मैच कर गई, फर्स्ट स्टेप क्लियर हो गया तो आपकी लॉगिन भी हो गई। लेकिन अब बात करते हैं कि अगर हमने 2 step verification को ऑन किया हुआ है तो क्या होगा। यदि हमने 2 step verification को ऑन किया है तो जैसे ही हम ईमेल आईडी डालेंगे, उसके बाद पासवर्ड डालेंगे और जैसे ही लॉगिन करेंगे तो लॉगिन अकाउंट नहीं होगा, डायरेक्टली अकाउंट लॉगिन नहीं होगा, बल्कि जो आपने मोबाइल नंबर दिया है उसके ऊपर एक ओटीपी जाएगा गूगल की तरफ से, ठीक है, जी करके आता है, तो उस ओटीपी को आपको वेरीफाई करना होगा, तब जाके आप लॉगिन कर पाएंगे। तो ये होगा 2 step verification. पहला क्या हुआ, पासवर्ड मैच, पहला स्टेप क्लियर। दूसरे स्टेप पर आपके गू-, आपका जो मोबाइल नंबर है उसके ऊपर एक ओटीपी आता है, उसको वेरीफाई करते हैं, तो ये डबल स्टेप वेरिफिकेशन हो गया। इसको बोलते हैं हम डबल स्टेप वेरिफिकेशन। अब कंडीशन दूसरी ये हो सकती है कि मान लीजिए आपके पास में आपका मोबाइल नंबर नहीं है, बट आपने अपने अकाउंट से अपनी ईमेल आईडी को लिंक किया हुआ है, और वही ईमेल आईडी मान लीजिए आपने किसी दूसरे डिवाइस में, किसी मोबाइल में आपने लॉगिन कर रखी है और आप किसी सिस्टम पर अपनी ईमेल आईडी को, उसी ईमेल आईडी को जो आपने दूसरे डिवाइस में, दूसरे मोबाइल में लॉगिन कर रखी है, उसे आप किसी सिस्टम पर लॉगिन करना चाहते हैं। तो उसमें क्या करना है, ईमेल आईडी डालेंगे, उसके बाद पासवर्ड डालेंगे। जैसे ही पासवर्ड डालेंगे तो फिर वही कंडीशन आएगी, आपके मोबाइल पर ओटीपी के लिए कहेगा, आपको ऑप्शन दिखाएगा कि आप जो सेकंड स्टेप वेरिफिकेशन है वो क्या चाहते हैं, ईमेल आईडी के थ्रू सेकंड स्टेप क्लियर करना चाहते हैं या फिर मोबाइल नंबर के थ्रू करना चाहते हैं, जैसे भी करना चाहते हैं। अब मान लीजिए मेरे पास में मोबाइल नंबर वो नहीं है, लेकिन ईमेल आईडी मैंने किसी दूसरे डिवाइस में लॉगिन की हुई है, तो वहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है नोटिफिकेशन का कि आपने इस डिवाइस में अपनी ईमेल आईडी को लॉगिन किया हुआ है, क्या आप इसके ऊपर नोटिफिकेशन भेजना चाहते हैं। तो यदि आप उसको क्लिक कर देंगे तो जिस भी डिवाइस में आपकी वो ईमेल आईडी लॉगिन होगी उस डिवाइस पर एक पॉपअप जाएगा। पॉपअप भी कई तरह का होता है, ठीक है, लेकिन अभी जो हाल फिलहाल में चल रहा है उसमें क्या है, एक पॉपअप जाएगा, उसमें कहेगा कि क्या आप इसको एक्सेस करना चाहते हैं, तो उसमें एक यस और एक नो का बटन मिलता है। जैसे ही आप यस करेंगे तो तीन नंबर आते हैं, ठीक है, तीन नंबर वेरिफिकेशन के लिए आते हैं। एक नंबर जहां पर आपने जिस डिवाइस में आप लॉगिन करना चाह रहे हैं वहां पे शो होता है, वही नंबर आपको वहां पे क्लिक करना होता है मोबाइल में। यदि दोनों मैच हो जाते हैं नंबर, जो सिस्टम में शो हो रहा है और जो डिवाइस के ऊपर तीन नंबर आए हैं उनमें से एक नंबर जिस पर आप क्लिक करोगे, यदि वो दोनों मैच हो जाते हैं तो आप उस डिवाइस पर लॉगिन कर पाएंगे। तो ये होता है सेकंड स्टेप वेरिफिकेशन, गूगल का सेकंड स्टेप वेरिफिकेशन। अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे इसको अपने अकाउंट पर हम एक्टिव करते हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले कहना चाहूँगा, यदि आपको ये video पसंद आता है तो प्लीज़ video को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम अपने इस यूट्यूब चैनल पर इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशनल video रेगुलर अपलोड करते रहते हैं। तो यदि आप फ्यूचर में ऐसे इन्फॉर्मेशनल video देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि फ्यूचर में जैसे ही मैं कोई ऐसा इन्फॉर्मेशनल video अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और वो video आपसे मिस ना हो। ये देखिए फ्रेंड्स, हम अपनी पीसी की स्क्रीन पर आ चुके हैं और अब देख लेते हैं कि हम किस तरह से 2 स्टेप वेरिफिकेशन को अपने google account में किस तरह से enable karte hain. देखिए, यदि आप पीसी से कर रहे हैं तो प्रोसेस सेम होगा, जैसे मैं बताऊंगा सेम आपको इसी तरह से करना है। यदि आप मोबाइल में कर रहे हैं तो मोबाइल में कोई बड़ी बात नहीं है, आपको सिंपली करना क्या है वो समझ लीजिए। आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है। जैसे आप सेटिंग में जाएंगे तो वहाँ पर आपको गूगल का एक मेन्यू मिलता है, गूगल का एक फंक्शन मिलता है। आप गूगल पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह की विंडो, देखिए मैं क्लिक करता हूँ, इस तरह की विंडो ओपन होगी और वहाँ पर आपको एक ये बटन मिलेगा देखने को, मैनेज your google account. तो जैसे ही आप मैनेज your google account के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह की विंडो पर लेकर जाया जाएगा। वहाँ पर देखिए ये टैब जो है आप साइड में देख रहे हैं, पर्सनल इन्फो हो गया, डाटा पर्सनलाइजेशन हो गया, सिक्योरिटी हो गया, ये सभी टैब यहाँ साइड बार में आ रहे हैं, लेकिन मोबाइल में ये टॉप पर आएंगे। तो आपको डबल स्टेप वेरिफिकेशन को ऑन करने के लिए क्या करना है, यहाँ जो साइड में सिक्योरिटी आ रहा है या फिर मोबाइल में टॉप पर आएगा तो सिक्योरिटी को आपको चूज़ करना है। जब आप सिक्योरिटी को चूज़ करेंगे तो आप जब नीचे की तरफ आएंगे तो देखिए यहाँ पे देखिए देखिए लॉगिन कर पाएंगे। लेकिन अब देखिए सेकंड स्टेप वेरिफिकेशन को ऑन करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे मैं इसको एरो पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही एरो के ऊपर क्लिक करूँगा तो देखिए ये मेरे सामने सेकंड स्टेप वेरिफिकेशन की एक विंडो ओपन हो जाती है। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन है add an extra layer of security, keep that bad guys out. तो देखिए मैं यहाँ पे गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पे मुझे अपने अकाउंट का पासवर्ड डालना होगा वेरिफिकेशन के लिए और उसके बाद यहाँ नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। अब देखिए जैसे ही मैं अपना पासवर्ड डाल देता हूँ तो उसके बाद मेरा मोबाइल नंबर यहाँ पे दिखाई देता है। तो इस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी या फिर कॉल आप रिसीव कर सकते हैं वेरिफिकेशन के लिए कि आपका यही नंबर है। ये आप चेंज करना चाहें तो यहाँ पे आप चेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ से मोबाइल नंबर आपका चेंज हो जाएगा। तो मैं चाहता हूँ कि मेरे मोबाइल पर एक ओटीपी आए, ना कि कॉल आए। आप चाहें तो कॉल भी रिसीव कर सकते हैं। कॉल जैसी ही आएगी तो उसमें भी आपको ओटीपी बताया जाएगा और यहाँ आप टेक्स्ट मैसेज का यूज़ करेंगे तो टेक्स्ट मैसेज में भी आपको एक ओटीपी ही आएगा। फिर नीचे की तरफ एक शो मोर ऑप्शन है, यदि मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूं तो देखिए यहाँ पे आपको एक मिलता है सिक्योरिटी की और दूसरा है गूगल प्रॉम्प्ट। इनका यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये एक डिवाइस के लिए है। तो मैं यहाँ से नेक्स्ट को क्लिक कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पे ये जो मेरा मोबाइल नंबर है इस पर एक ओटीपी आ गया है, उसको मुझे यहाँ पर एंटर करना होगा। देखिए ओटीपी मुझे रिसीव हो चुका है, तो मेरे पास जो ओटीपी आया है मैं यहाँ पे इसको इनपुट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। यदि आपका द्वारा ओटीपी सही दिया होगा तो ये ऑन हो जाएगा और ये वेरीफाई हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे कह रहा है know that you were seen how it works, do you want to turn on two step verification for your Google account, और उसके बाद आपकी ईमेल आईडी यहाँ पे शो होगी। तो देखिए अब आपका जो ईमेल आईडी है ये हो गई और सेकंड स्टेप वेरिफिकेशन में ऑन करना है तो यहाँ टर्न ऑन का बटन जनरेट हो चुका है, आपको यहाँ इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब देखिए जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको इस विंडो के ऊपर लेकर आया जाएगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे two step verification is on, ठीक है, और यहाँ पे टर्न ऑफ का बटन भी है। आप फ्यूचर में जब चाहें इसको आप टर्न ऑफ कर सकते हैं और जब चाहें आप इसको ऑन कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो मैसेज के लिए आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हुआ है यहाँ पे ये है, ठीक है। अब आप इसको चेंज करना चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। ये आइकन यहाँ पे आ रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और दूसरा नंबर जो भी आप इसकी जगह पर रिप्लेस करना चाहते हैं वो नंबर आपको देना है। उस नंबर पर एक ओटीपी जिस तरह से अभी आया है इस नंबर पर, सेम इसी तरह ओटीपी आएगा और वो वेरीफाई हो जाएगा और फिर से आप किसी दूसरे नंबर के थ्रू भी आप सेकंड स्टेप वेरिफिकेशन को चालू कर सकेंगे।
तो देखिए इस तरह से हम अपने किसी भी google account पर सेकंड स्टेप वेरिफिकेशन को ऑन करते हैं। अब देखिए मैं एक काम करता हूँ, इसको बैक करके देखता हूँ कि सेकंड स्टेप वेरिफिकेशन को अब वहाँ पर ये ऑन दिखा रहा है या फिर ये अभी भी वहाँ पर ऑफ दिखा रहा है। तो देखिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, देखिए अब यहाँ पे देखेंगे आप, यहाँ पे 2 स्टेप वेरिफिकेशन यहाँ पे अब ये ऑन हो चुका है। ठीक है, तो पहले ये ऑन नहीं था, अब यहाँ पे ये ऑन हो चुका है। तो इस तरह से आप इजीली किसी भी google account पर सेकंड स्टेप वेरिफिकेशन को ऑन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये video आपको पसंद आया होगा। video पसंद आया हो प्लीज़ तो video को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आपको इस video से ज़रा भी हेल्प मिली हो तो video लाइक ज़रूर करिएगा।